हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है DK Sir Classes में। बाबू आज की वायरल पेपर को अच्छे से पढ़ के चले जाइए। कल 22 फरवरी को सेम क्वेश्चन इसी में से आएंगे। सेम क्वेश्चन बोल रहा हूं, आप 95% बोल रहा हूं, इसी में से क्वेश्चन देखने को मिलेगा आपको बाबू। 22 फरवरी को एकदम धुआं धुआं कर देंगे। आज का ये जो वायरल पेपर बाबू आप बताने जा रहा हूं, सेम इसी तरीके से सेम क्वेश्चन फंसेंगे। और आज की इस पेपर का फुल सॉल्यूशन भी देख लीजिए, एकदम 22 तारीख को छाप के आएंगे, गारंटी बोल रहा हूं बाबू। वीडियो को प्यारा सा लाइक करके अंत तक देख लीजिए, आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि तैयारी 22 फरवरी की कराने जा रहा हूं। बेहतरीन वीडियो आपको मिल चुकी है आज, और पेपर में यहीं से आएगा, यहीं से आएगा। पिछले साल भी मैंने बताया था ना, बहुत बच्चे पेपर देकर आए, बोले सर आपने जो बताया था सेम उसी में से मतलब कि 80% क्वेश्चन फंसे थे। तो और आज की इस वीडियो में मैं दावा कर रहा हूं कि कम से कम 90% आपका फंसेगा, कम से कम 90 बाबू। आज की इस वीडियो को बस शुरू से अंत तक देख लीजिए, जो नहीं देखेगा मिस करेगा पछताएगा जरूर। देख लीजिए, क्योंकि 100 में 100 पक्का करना है तो मेहनत तो करना ही पड़ेगा। और अब मैं बोल रहा हूं कि बस अंठानवे तो पक्का लेकर आएंगे हिंदी में, अंठानवे कोई नहीं रोकेगा। बस आज का ये वायरल पेपर पढ़ के चले जाना, आज की इस वीडियो से बहुत फायदा होगा। कल सीधे सीधे 2 बजे जब पेपर मिलेगा सामने, कहोगे क्या सर आप धमाल कर दिए थे। चलिए सबसे पहले बिना देरी के आपको सीधे क्वेश्चन पे अटैक कराते हैं बाबू। चलिए सबसे पहला जो समय रहेगा 3 घंटे, सेम ऐसे ही कल भी आएगा। और यहाँ पे पूर्णांक जो 100 नंबर लिखा है ना, सेम सेम टू मिलेगा। यहां पे देखिए नोट जो है बाबू, ये पहला रहेगा प्रारंभ के 15 मिनट बच्चों को पढ़ने के लिए, और पढ़ के ही आपको उत्तर देखना है किसी भी खंड का, ठीक है। दूसरा है कि इस प्रश्न पत्र में 2 खंड आएंगे, दोनों खंड के सभी प्रश्नों को करना जरूरी है। अगर कोई भी प्रश्न छोड़ते हैं सीधे सीधे नंबर काटेगा एग्जामिनर। इसलिए आज की इस वीडियो में पूरा लेक्चर को समझिए, एक एक क्वेश्चन को ध्यान से आज ही दिमाग में छाप लीजिए। देखिए पहला नंबर खंड जो आएगा बाबू, ये खंड क से आएगा। किस के खंड क से आएगा बाबू? और ये पहला प्रश्न में 5 विकल्पिक रहेंगे, क ख ग, और यहाँ पे देखिए घ, इसके बाद अंग। और बहुत सारी मैं वीडियोस भी बना चुका हूं कि कॉपी कैसे लिखना है। चलिए सबसे पहले बिना देरी के यहाँ पे बहुविकल्पी लगाते हैं और ये वायरल पेपर को अपने दिमाग में छाप लेना। जिसे शिक्षा उद्देश्य का निबंध कौन है, तो संपूर्णानंद जी है। ये सभी बच्चे को जानकारी है, फिर भी रिवीजन करना बहुत ही जरूरी है, अंत टाइम का है। यहाँ पे देखिए लल्लू लाल की रचना कौन सी है, प्रेम सागर है। कौन है बाबू, प्रेम सागर है। एकदम दिमाग में ना छाप लीजिए कि उस समय आपको दिक्कत ना आए। जैसे ही प्रश्न पढ़िए आंसर दिमाग में से छप जाए और कॉपी में अपना आप छाप दीजिएगा। ग नंबर देखिए, पर्दा कहानी के लेखक कौन है? पर्दा जो कहानी है इसके लेखक कौन है, तो यशपाल जी है। कौन है बाबू, यशपाल जी। तीसरा चौथा ऑप्शन जो है सत्य है बाबू। इसके बाद देखिए घ नंबर, आवारा मसीहा के रचनाकार कौन है, तो विष्णु प्रभाकर जी है। सभी लोगों का तैयारी पक्की है, लेकिन इसको बढ़िया से पढ़ के जाना। बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि एक बार पूरा वीडियो देख लीजिएगा।
बढ़िया से पढ़ेंगे तो एकदम छाप के ही आएंगे। देखिए अंग नंबर, बाणभट्ट की आत्मकथा के लेखक, बाणभट्ट की आत्मकथा के लेखक कौन है, फटाफट से आप लोग छाप दीजिएगा। देखिए हजारी प्रसाद द्विवेदी जो चौथा ऑप्शन में है बाबू, ये सत्य हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से जो भी पहला में है ना बहुविकल्पी के पांचों, इसको कॉपी में भी लिखना तरीका देख लीजिए। जैसे खंड क कर रहे थे तो खंड क सबसे पहले नया पृष्ठ में ऊपर लिखेंगे प्यारे स्टूडेंट। इसके बाद प्रश्नोत्तर संख्या ऐसे लगा, लगा लेना। इसमें पहला नंबर, इसमें कौन कौन से प्रश्न हमने किया, क ख ग घ अंग, ऐसे ही सीधे सीधे इसी फॉर्मेट में लिखना है। अगर थोड़ा भी चेंजिंग किए किसी की वीडियो देख करके, क्योंकि सबको मालूम तो है नहीं, हमारा जो है ना 87% board ट्वेल्थ में आया था, बट हमें जो अपना एक्सपीरियंस है खुद का बेस्ट देना, वही बच्चों को शेयर कर रहा हूँ। ऐसे लिखिए क ख ग घ अंग हो गया। क में कौन सा विकल्प सत्य था, दूसरा संपूर्णानंद जी, ग में कौन सा दूसरा प्रेम सागर, ग में चौथा यशपाल, घ में पहला सही था विष्णु प्रभाकर, अंग में चौथा विकल्प सत्य था हजारी प्रसाद द्विवेदी। सबको ऐसे ही इसी फॉर्मेट में अप्लाई कर देना है, ठीक। इसके बाद यहां पे लेकर चलते हैं बाबू दूसरा नंबर, ये वायरल पेपर बाबू 100% बोल रहा हूं ना, किसी में से सीधे सीधे फंसेंगे और जो बच्चे नहीं बढ़िया से पढ़ के जाएंगे पछताएंगे ही पछताएंगे। देखिए दो नंबर देखिए लिखा है कामायनी किस युग की रचना है, कामायनी किस युग की रचना है, तो छायावादी युग की। किस युग की बाबू, छायावादी युग की। पढ़ के चले जाइएगा प्यारे। यहाँ पे देखिए ख नंबर, निम्नलिखित कवियों में से कौन प्रगतिवादी युग के कवि हैं, कौन है भाई, जल्दी जल्दी आप भी छाप दीजिएगा, रामधारी सिंह दिनकर। चलिए <clears throat> इसके बाद अगला क्वेश्चन है इसमें कि तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष किस वर्ष में हुआ था, उन्नीस सौ तिरालीस। सबको तैयारी पक्की है, फिर भी रिवीजन वेरी बहुत जरूरी है। यहाँ पे देखिए द्विवेदी युग की, द्विवेदी युग की रचना नहीं है, नहीं है पूछा इसमें, तो यहाँ पे देखिए प्रिय प्रवास साकेत भारत भारती कामायनी, चौथा विकल्प जो है ये सत्य हो जाएगा बाबू, ठीक है। अंग नंबर लास्ट है, अष्ट छाप के कवियों का संबंध किस काल से है, तो प्रकृति। यहाँ पे चलिए अगला जो है, अगला जो इसका विकल्प है बाबू यहाँ पे है, ध्यान दीजिएगा, एक एक क्वेश्चन को तोड़ेंगे, क्यों जब तक छोड़ेंगे नहीं तब तक नहीं, एक एक प्रश्न को हम छोड़ेंगे नहीं बाबू, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। इसका विकल्प जो होगा यहाँ पे देखिए चार नंबर, कृष्ण भक्ति शाखा से, किसमें, कृष्ण भक्ति शाखा से बाबू। आइए आइए लेकर चलते हैं, कॉपी में थोड़ा लिखना बताई दे बाबू। देखिए यहाँ पे देख लीजिए, ये प्रश्नोत्तर संख्या दो ऐसे ही कॉपी में लिखिएगा, ठीक है, लेकिन आप लाइन को ध्यान रखना, छोड़ना ज्यादा नहीं है, बस लाइन वाइज लिखते चलना है। क हो जाएगा क ख ग घ अंग, यानी पांचों विकल्प इसमें सत्य हैं, तो पांचों लिखेंगे। पहले क का दूसरा सत्य था छायावादी युग, ठीक, ख का चौथा सत्य था रामधारी सिंह दिनकर बाबू, ग का दूसरा सही था उन्नीस सौ तिरालीस में, और घ का चौथा विकल्प सत्य था कामायनी, और अंग का चौथा विकल्प सत्य था कृष्ण भक्ति सखा। कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे? कर लेंगे ना, बहुत सुंदर बाबू। चलिए अब यहाँ वाला ये गद्यांश एकदम ही वायरल है, एकदम वायरल। बढ़िया से ट्रिक से समझिए कि किसी भी गद्यांश को कैसे फोड़ के आएंगे, ट्रिक से समझ लीजिए आज। देखिए तीन नंबर, दिए गए गद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। ये दस नंबर का पेपर में आएगा। हाँ, पढ़ेंगे कैसे कि धरती माता की कोख में जो अमूल्य निधियां भरी हैं, जिनके कारण वह वसुंधरा कहलाती है, उससे कौन परिचित न होना चाहेगा। लाखों करोड़ों वर्षों से अनेक प्रकार की धातुओं को पृथ्वी को पीस पीस कर अगणित प्रकार की मिट्टियों से पृथ्वी की देह को सजाया है। आगे देखिए, हमारे भावी आर्थिक अभ्युदय के लिए इन सब की जांच पड़ताल आवश्यक है। इसमें पांच प्रश्न रहेंगे और लगभग सभी बच्चों को ये गद्यांश तैयार हो गया होगा। जैसे कि लिखा है इसमें कि उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। यहाँ पे धरती माता को वसुंधरा क्यों कहा गया है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, पृथ्वी की देह को किसने सजाया है और भारतीय का अभ्युदय के हमें क्या करना चाहिए। देख लीजिए, इस पूरे प्रश्न का पांचों का जवाब आपको तैयार होगा लगभग। धरती माता की कोख वाला जो है ना, इसका संदर्भ तो लिख ही लेंगे, कैसे लिखेंगे ध्यान दीजिएगा कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक के गद्य भाग में संकलित भारतीय संस्कृत के डॉक्टर वासुदेव अग्रवाल द्वारा राष्ट्रीय राष्ट्र के स्वरूप चैप्टर से लिया गया है। पांचों विकल्प का जो पांचों प्रश्न है इसका आंसर ले, ले लीजिएगा ध्यान से। इसके बाद अथवा में भी दिया है, चाहे तो पेपर में इसको करिएगा या चाहे तो इसको करिएगा, लेकिन जो आता रहेगा उसी को करिएगा, ठीक है। ये अशोक का फूल उसी मस्ती में हंस रहा है, पुराने चित्र से इसे देखने वाला उदास होता है, वह अपने को पंडित समझता है और पंडिताई भी एक बोझ है। जैसे इस गद्यांश को आपने पढ़ा, आपको मालूम चल गया कि किस पाठ से दिया है, किस पाठ से। अशोक का फूल, जो अशोक का फूल है ना, देख लीजिए यहाँ पे ही नाम डाल दिया है, अशोक के फूल वाला रामधारी सिंह दिनकर जी जो है, उसको अच्छे से पढ़ के जाना बाबू, एक कदम छाप के आना है तो सुंदरता से इस वायरल पेपर को पढ़ लेना। इसमें जितने भी क्वेश्चन है पांच, तो इसको कर लीजिएगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं भाई, चार नंबर प्रश्न जो देख रहे हैं बाबू, ये देखिए, दिए गए पद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए, और ये दस ही नंबर का ये भी आता है पेपर में। जिसे दुर्बलता का ही चिन्ह विशेष शपथ है, वह पर अवलाचन के लिए कौन सा पथ है। यदि मैं उकसाई गई भरत से हूं तो पति समान ही स्वयं पुत्र भी खोऊं। ठहरो मत रुको मुझे कुछ कहन कहूं सो सुन लो, पाओ यदि उसमें चा सार उसे सब चुन लो। करके पहाड़ सा पाप मौन रह जाऊं, राई भर भी अनुताप करने पाऊं। देखिए बाबू, आपको यहाँ पे मिला ना पद्यांश, इसको आपने पढ़ा, इसमें पांच विकल्प, पांच प्रश्न रहेंगे, पांचों प्रश्नों का आंसर लिखना है बाबू। देखिए जैसे कि उपर्युक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए, तो संदर्भ इसका लिखना है ना, तो संदर्भ लिखिएगा सेम टू सेम। इसके बाद रेखांकित अंश की व्याख्या जो दो लाइन का है, दो लाइन का कर लेना। इसमें करके पहाड़ सा पाप मौन रह जाऊं, राई भर भी अनुताप न करके पाऊं, पंक्तियों में कौन सा अलंकार छिपा है, एकदम सटीक तैयारी करके चाहिएगा। देखिए ये पद्यांश है, पद्यांश में देखिए बाबू दो पद्यांश आता है, एक अथवा के रूप में दे देता है कि बाय the way आपको वो नहीं आ रहा है तो अथवा वाला कर लीजिए या मेन वाला कर लीजिए।
यहाँ पे भी दिया है अथवा में, देख रहे हैं ना, इसको कर लेना। जैसे कि लज्जा शिलापति महिला जो कहीं दृष्टि आए, होने देना विकृति, वसना तोस्तु सुंदरी को, जो थोड़ी सी श्रमिक वह गोद ले श्रांति खोना, होठों की और कमल मुख की मलनताएं मिटाना, ठीक है। इसके बाद बाबू कोई क्लांतक कृषक ललना खेत में जो दिखावे, जाता कोई जलद यदि हो बयो में तो उसे ला, धीरे धीरे परस उसकी क्लांतियों को मिटाना, छाया द्वारा सुखित करना तप्त भुतंगा को। आप इस पद्यांश को कर लेना, जो भी इजी लगे, जो याद हो उसी को करना है, लेकिन एक ही करना है, ये ध्यान रखना है। बहुत बच्चे तो ये गलती करते हैं, समझ नहीं पाते हैं, दोनों का आंसर लिखने की कोशिश कर देते हैं, टाइम इन्वेस्ट होता है, नंबर भी नहीं बढ़ेगा, एकदम ही समय बर्बाद, पेपर भी खराब। तो आप लोग ध्यान रखना कि किस चीज को किस में करना है, सारी चीजें आपको समझा देता हूं। इसमें भी पांच प्रश्न आएंगे, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ठीक है, पांचों को कर लेना बाबू, ठीक है। <clears throat> ये ललना पथिक महिला जो दृष्टि है किस पाठ से बाबू, किस पाठ से है, तो पवन दूतिका से। कौन लिखे इसको? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी लिखे। पूरा अच्छे से तैयारी होना चाहिए, जैसे ही पद्यांश आंख के सामने आए या गद्यांश आए एकदम छाप देना है उसका जो भी प्रश्न पूछे। इसके बाद देखिए पांच नंबर यहाँ पे निम्नलिखित लिखा है ना, लेखक का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचनाओं का उल्लेख कीजिए। यह भी पांच ही नंबर का आएगा प्यारे रसगुल्लो। यहाँ पे पहला, दूसरा, तीसरा, तीन इसमें लेखक का नाम दिया है, जैसे कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी दिया है, एपीजे अब्दुल कलाम दिया है, वासुदेव शरण अग्रवाल दिया है। इसमें से आपको किसी एक लेखक का साहित्यिक परिचय, साहित्यिक परिचय, साहित्यिक परिचय के साथ आपको क्या देना है, जीवन परिचय, तब जाके पांच नंबर वा मिल पाएगा। आप जिसका भी याद किए सटीकली बिना देखे हुए आप लिख डालिए, बिना देखे हुए एक दो बार प्रैक्टिस कीजिए कि हम कितना समय ले रहे हैं जीवन परिचय लिखने में, क्योंकि समय का महत्व बहुत है। वहां पे अगर पंद्रह मिनट ले लेते हैं इसमें और तो बहुत ज्यादा समय लग जाएगा। आपको मैनेज कर लेना है सभी प्रश्नों पे कितना कितना टाइमिंग देना है, ठीक है। आगे प्रश्न चलते हैं। ख नंबर, निम्नलिखित में से किसी एक कवि का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख कृतियों पर प्रकाश डालिए, जो कि पांच नंबर का ये भी आएगा। जैसे कि यहाँ पे तीन कवियों का नाम छाप दिया है, जैसे मैथिली शरण गुप्त जी का छापा है, सुमित्रानंदन पंत जी का, रामधारी सिंह दिनकर। तीनों में से जिसका भी आप पहले से ऑलरेडी याद किए हैं उन्हीं का छापिएगा। भटकना नहीं है कि आज हम मैथिली शरण गुप्त का याद किए हैं और कल बदल से फिर सुमित्रा नंदन का मन कर रहा है याद करने को, नहीं, एकदम जो दिमाग में लगा लिए हैं ना उसको अच्छे से बिना देखे हुए लिखकर और हैबिट बना लीजिए, ठीक है। अगला प्रश्न है छह नंबर, बहादुर अथवा पंचलाइट कहानी के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए, जो शब्द का सीमा होगा अस्सी शब्दों में, अथवा में भी प्रश्न रहेगा बाबू। यात्रा में ध्रुव यात्रा कहानी का कथानक वस्तु अपने शब्दों में लिखिए। तो देखिए बहुत बच्चे तैयारी भी कर चुके हैं कि हमें बहादुर पे लिखना, और कुछ बच्चे करें हम तो पंचलाइटे पे छापेंगे, चलो अपना अपना दिखाएंगे पेपर में। आप लोग बढ़िया से तैयारी कर लेना। हम तो कहते हैं कि ध्रुव यात्रा जो लोग नहीं याद किए कोई बात नहीं, लेकिन बहादुर और पंचलाइट को बढ़िया से तैयारी कर लेना, ये सत्तर प्रतिशत पेपर में छप के आने वाला है कल ही। कल दो बजे पेपर जब सामने आएगा आंख का पटक खुलेगा और कहेंगे कि हम तो याद कर लिए, छाप के आएंगे आज। चलिए सात नंबर देखिए, स्वपठित खंड काव्य के आधार पर प्रश्न जो पूछा जाएगा ना, ये पांच नंबर का रहेगा। सभी जिलों का बच्चों को यहाँ पे अस्सी शब्दों में लिखना है, ये हर एक जिले वाले अपना अपना याद कर लेना, क्योंकि मैं पर्सनल किसी जिले का नहीं बताता हूँ, बताऊंगा तो सभी जिले का, नहीं तो किसी जिले का नहीं, ठीक है। सब लोग अपना अपना जिले के हिसाब से अपना प्रश्न तो तैयार कर लिए होंगे कि सर जी बढ़िया से हमारा जिले में ये आता है, तो तैयार कर लेना बाबू, ठीक। चलिए और थोड़ा सा कमेंट कर देना कि आप किस जिले से हैं, ताकि हम आपके हिसाब से मेहनत करें। और और चले आगे नंबर जो है खंड ख स्टार्ट होता है आपका, पचास नंबर का खंड ख ही आएगा पेपर में। पचास नंबर यहां से आगे हिम्मत मत हारिए, एकदम अच्छा से तैयारी करके जाना है। आठ का क नंबर देखिए प्यारे स्टूडेंट, कैसे प्रश्न पूछेगा, बहुत बच्चे तो गलती कर देंगे, क्या क्या छोड़ के आते हैं देखिए मैं बताता हूं। जिससे पूछेगा कि दिए गए संस्कृत गद्यांशों में से किसी का एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करिए। बहुत बच्चे क्या करते हैं, इसका संदर्भ लिख के अनुवाद छोड़ देते हैं, तो नंबर कटेगा ही। चलिए देखिए, जैसे यहाँ पे लिखा महामना विद्वान वक्ता वक्ता धार्मिको नेता पटुआ पत्रकारिश्चित परमस्य सर्वोच्च गुण जनसेवे आसित यत्र कुत्रापि अयम जनानम दुखितानम पीड्यास पश्चातम तथैव स शीघ्र में उपस्थितः सर्वविधिनम सहाचार्य अकरोत् प्राणी से अस्य स्वभाव एवासित। देखिए बाबू, ये संस्कृत का गद्यांश है, तीन लाइन में दिया है। आपको क्या करना है, इसका पूरा जो है निचोड़ संदर्भ लिखेंगे इसका, और इसी का आपको हिंदी में जो संस्कृत है ना, इसका हिंदी में अनुवाद कर देंगे। बस दो दो नंबर करके दो प्लस पांच आपको सात नंबर का यही हो जाएगा। अगर वो नहीं आवत है तो नीचे वाला जो दिख रहा है ना, इसको कर लेना, ठीक। जो दोनों में से किसी एक को करना, एक को छोड़ देना है, ठीक है। चलिए आगे जो है आठ का ख, दिए गए पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। यह भी सात ही नंबर का आता है प्यारे रसगुल्लो, लेकिन बहुत ही छोटा सा टॉपिक है, लेकिन बम्पर धमाका देता है। देखिए जैसे कि नमे रोचते भद्रम उलुकम उल्का से विमेचनम अद्र अकुद्र से मुखम पश्य कदम कुद्र भविष्यत, इसको पढ़ लीजिए। इसका लिखेंगे बाबू संदर्भ लिखेंगे, क्या लिखेंगे प्यारे रसगुल्लो, संदर्भ लिखेंगे। इसके ठीक बाद संदर्भ जैसे कंप्लीट हुआ, इसकी व्याख्या हेडिंग डाल के और इस संस्कृत का पूरा व्याख्या हिंदी में कर देना है। तो ये कितने नंबर मिलेगा, सात नंबर। देखिए यहाँ पे दो दिया है, नीचे वाला कर लेना बाबू या ऊपर वाला, किसी एक को बाकी करना है, एक को छोड़ना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे दिया है नौ नंबर, निम्नलिखित मुहावरों में से किसी एक का अर्थ लिखकर के वाक्य में प्रयोग कीजिए। और इस पेपर को अच्छे से पढ़ के जाना, आप समझ रहे हैं मतलब कि, कि ऐसे ही बताया जा रहा है, इसको नॉर्मली मत लीजिएगा, मैं बोल रहा हूँ इसी में से पेपर छप के आने वाला है। बहुत ही क्वेश्चन टकराएंगे, सीधे सीधे दिमाग में छेद कर देंगे, देख लेना नहीं पढ़ोगे तो। यहाँ पहला दूसरा तीसरा क्या बोला है कि मुहावरा जो है इस लोकोक्तिया का एक अर्थ लिखिए और एक वाक्य में प्रयोग करिए भाई, तो अब जाके हम आपको दो नंबर देंगे। सीधे सीधे जवाब आपको देना है। जैसे तलवार की धार पर चलना, तलवार की धार पर चलना या टका सा जवाब दे देना, ठीक है, या दाल में काला होना। एक और इधर भी दिया है, यहाँ पे थोड़ा हम आपको दिखाई देते हैं कि दिक्कत नहीं रहेगा पेपर के दिन। चौथा है नमक मिर्च लगाना, नमक मिर्च लगाना, इसका पहले तो आपको अर्थ लिखेंगे, वाक्य में भी प्रयोग करने के लिए बोला गया है। तो अभी सबसे पहले मैं इसमें बता देता हूं, यहाँ पे तलवार की धार पे चलना का अर्थ क्या होता है कि बहुत कठिन कार्य करना। क्या होता है बाबू? बहुत कठिन, बहुत कठिन कार्य करना, बहुत कठिन कार्य करना, ये हो जाएगा इसका अर्थ। ठीक है प्यारे रसगुल्लो, यहाँ पे इसका वाक्य प्रयोग, वाक्य प्रयोग भी लिखेंगे हेडिंग, वाक्य प्रयोग, यहाँ पे मतलब वाक्य प्रयोग हेडिंग डाल के आराम से इसके बारे में लिख देना है। चलिए आगे का प्रश्न जो है <clears throat> दस नंबर ध्यान दीजिएगा, अपठित गद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। ये पेपर में आपको दो यहाँ पे दिया रहेगा, जैसे कि एक अथवा में और एक मेन के रूप में, तो किसी एक को पढ़ के इसी में सिर्फ तीन प्रश्न पूछा रहेगा, इसका जवाब देना है। ये पढ़ के आप लोग बढ़िया से तैयारी कर लीजिएगा, कुछ है नहीं अपठित गद्यांश में, इसी प्रश्न इसी में से पढ़ के इसी में से इसका आंसर खोज के लिखना है। समझ में आ गया? जैसे कि यह कहना एक भूल है कि इच्छा, असंतोष, लोभ आदि के कारण मनुष्य आगे बढ़ने की प्रेरणा होता है। इस गद्यांश को बढ़िया से पढ़ लेना, मोस्ट है, मोस्ट बढ़िया से, ठीक है। इसका मैं पीडीएफ भी टेलीग्राम पे आज ही सेंड करूंगा, व्हाट्सएप पे भी सेंड करूंगा, आज ही करूंगा, एकदम हॉल के साथ करूंगा, टेंशन मत लीजिए। आप लोगों को पूरा हम तैयारी कल तक फिक्स करा के महाभारत लेके आ रहे हैं आज ही शाम को, ठीक है। और बात, और बात है कि जैसे हिंदी खत्म होगा तो इंग्लिश की धुआंधार बैटिंग चलेगा, इस बायोलॉजी का, मैथ का भी। चलिए निम्नलिखित शब्द युग्मों के सही अर्थ का चयन कीजिए। जैसे पहला है वसन और व्यसन। वसन का मतलब मतलब होता है वस्त्र, अब व्यसन का मतलब होता है आदत, इसलिए इसका शब्द युग्म हो जाएगा वस्त्र और आदत, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा है अंबुज और अंबुद। अंबुज और अंबुद का ऑप्शन इधर है, आइए हम आपको इसके मिलवाते हैं, परिचय करा देते हैं इसका। तो यहाँ पे देखिए अंबुज का मतलब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सीधे सीधे तीसरा विकल्प सत्य है, कमल और बादल। क्या हो जाएगा? कमल और बादल हो जाएगा। अगला प्रश्न है इसमें बाबू देख लीजिए क्या है इसमें, ख नंबर। ख नंबर लिखा कि निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक शब्द का दो अर्थ लिखिए। इसी को बोलते हैं अनेकार्थी, इसी को बोलते हैं अनेकार्थी या इसी को बोलते हैं पर्यायवाची। चलिए जैसे पहला दिया है अंबर, अंबर का मतलब होता है आकाश, अंबर का मतलब आकाश। एक लिख लीजिएगा गगन, एक लिख लीजिएगा गगन, बस दो दो अर्थ लिख के आगे बढ़ जाना है। इसमें अब अगला प्रश्न हल करने की जरूरत नहीं है, बस एक ही करना है, लेकिन एक ही का दो अर्थ लिखना है, तब जाके दो ही नंबर मिलेगा। ग नंबर देखिएगा बाबू, ग नंबर क्या लिखा है इसमें कि निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक शब्द का चयन करिए। यहाँ पे जो आंखों के सामने रहता हो उसको क्या बोलते हैं? नेत्र सम्मुख बोलते हैं बाबू। पहला ही विकल्प इज द राइट ऑप्शन. अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है दूसरा नंबर, जानने की इच्छा रखने वालों को क्या बोला जाएगा? जिससे जानने की इच्छा रखता हो उसको जिज्ञासु बोला जाता है। बहुत सुंदर। आगे चलते हैं घ नंबर, निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों के लिए शुद्ध करिए। दो वाक्य शुद्ध करना है, और दो को छोड़ देना है। जैसे पहला है तुम तो कुर्सी पर बैठे हैं, ये गलती लिखा है भाई, इसको शुद्ध करके कॉपी में लिखेंगे कैसे कि तुम कुर्सी पर बैठे हो, तुम कुर्सी पर बैठे हो। दूसरा है इस सरोवर में अनेकों कमल खिले हैं, ये शुद्ध नहीं अशुद्ध है। शुद्ध कैसे करेंगे, लिखेंगे इस सरोवर में अनेक कमल खिले हैं, अनेकों की जगह क्या हो जाएगा, अनेक कमल खिले हैं। चलिए इसमें से दो ही करना था, दो को छोड़ डालिएगा। आगे बढ़ते हैं, क्या है बारह के क नंबर कि वीर रस अथवा हास्य रस की अस्थायी भाव के साथ उदाहरण का परिभाषा लिखिएगा। दो नंबर का आएगा प्यारे रसगुल्लो, वीर रस को तैयार किए हैं या हास्य रस या यमक, मतलब यमक तो अलंकार में चला जाएगा, तो इसमें से किसको याद किए आप बढ़िया से तैयार करके जाइएगा, एकदम हंड्रेड परसेंट यही आएगा। दोनों याद कर लेंगे तो और बेस्ट है, नहीं तो एक को एकदम छाप दीजिएगा। ख नंबर में श्लेष्म अथवा उत्प्लेक्षा अलंकार का लक्षण सहित उदाहरण लिखिए। देखिए ये भी हंड्रेड परसेंट पेपर में आने ही वाले हैं, फिक्सेस क्वेश्चन सौ परसेंट फिक्सेस क्वेश्चन है, यही आएगा तो यही आएगा, क्योंकि इसके अलावा कुछ आता नहीं है। ग नंबर देखिए दोहा अथवा सो, सोरठा छंद का मात्रा सहित लक्षण लिखिए, यह भी हंड्रेड परसेंट फिक्सेस क्वेश्चन, यानी कि बारह का क आ ख ग ये तीनों मिलके छह नंबर का आता है और ये छह नंबर का पक्का है, आपके झोली में, आपके कॉपी के हर एक पन्ने पर है। चलिए बढ़िया से तैयार करके जाइएगा। यहाँ पे देखिए बैंक में खाता खोलने के लिए बैंक प्रबंधक को आवेदन पत्र लिखिए, कैसे लिखना है और कितना नंबर का आता है, तो छह नंबर का। अथवा में भी दिया है शहर में फैली संक्रामक बीमारी की तरह जिला अधिकारी का ध्यान आकर्षित करने के लिए एक पत्र लिखिए भाई। तो ये पेपर में शत प्रतिशत आने वाले क्वेश्चन हैं, ये आपको छह नंबर का आएगा। और बैंक में खाता खुलवाने के लिए बैंक प्रबंधक को आवेदन पत्र लिखिए, एकदम बढ़िया से तैयार कर लेना, वायरल पेपर है, वायरल, ध्यान से पढ़ के जाना। इसके बाद निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर अपनी भाषा शैली में निबंध लिखिए। जैसे पहला है देश में बेरोजगारी की समस्या, दूसरा आतंकवाद की समस्या और समाधान, तीसरा है वृक्षारोपण का महत्व, और चौथा इधर दिखाते हैं कैसा तरीका से पूछेगा, जैसे कि विद्यार्थी और राजनीति, यहाँ पे देश की समृद्धि और विकास में समान समाचार पत्रों की भूमिका। ये वाला पेपर में आप किसका तैयारी किए हैं गद्यांश, थोड़ा अपने आप को आंकी है कि हाँ हमारा ये तैयार है। हमने इसमें दो दो ठे गद्यांश का वीडियो भी बनाया है, देश में बेरोजगारी की समस्या, आतंकवाद की समस्या एवं समाधान। जाकर के एकदम तैयारी तैयारी कर लीजिए। अब बढ़िया से एकदम 22 तारीख को क्या करना है, 22 तारीख को क्या करना है थोड़ा बताइए हमसे, छाप देना है। यही में से एकदम क्वेश्चन फंसेंगे। और बहुत बच्चे तो कहेंगे सर नहीं आया तो, नहीं आया तो इसका जवाब क्या है। आप लोग मेहनत कीजिए, नहीं आया तो आकर के हमसे बात कीजिएगा, हम बताएंगे कैसे तैयारी करना है भाई। मेहनत इतना कराया जा रहा है, आप लोग वीडियो को प्यारा सा लाइक कीजिए। इस पेपर का पूरा टेलीग्राम पे हॉल सहित मॉडल पेपर भेज रहे हैं, हॉल सहित भेजेंगे ये वायरल पेपर का। वीडियो को लाइक और शेयर अपने दोस्तों में और इसको स्टोरी में लगाइए ताकि और भी बच्चों को हेल्प मिले और बताएं कि हाँ आप जो स्टोरी में लगाए थे उसी में से क्वेश्चन फंसा था, तो आप लोग भी अपना नाम कमाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक्स फॉर वॉचिंग।